नमस्कार साथियों, let's learn farming YouTube channel पर आपका स्वागत है और मैं आपके साथ एक बार फिर उपस्थित हूँ एक नए वीडियो के साथ। तो दोस्तों, इसमें आपको जानकारी दूंगा कपास की फसल के बारे में, उसमें कौन सा रोग हुआ है और कौन सा हमें कीटनाशक यूज करना है जिससे कि कपास की फसल को कोई नुकसान नहीं पहुंचे। तो वीडियो को शुरू कर रहे हैं तो इससे पहले आप हमारे चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर कर लें और अगर आपको जानकारी अच्छी लगे तो वीडियो को अपने सभी किसान भाइयों के साथ ज़रूर शेयर करें। ये आपके लिए एक बहुत ही महत्वपूर्ण जानकारी देने वाला हूँ इस वीडियो के अंदर। इस वीडियो में क्या है, जो ये हमारी कपास की खड़ी फसल है, इसके अंदर दीमक लग रहे हैं, यानी कपास की फसल का पौधा एकदम सूख रहा है। जैसे आप देख सकते हैं यहाँ पर ये कपास के सारे अच्छे पौधे हैं और ये लगभग एक महीने का पौधा, एक महीने से चार पाँच दिन ऊपर ही हुए हैं। तो ये पौधा और इसके बगल में ये देखिए, ये एक पौधा है कपास का जो सूख गया है। तो इसमें देखते हैं क्या समस्या है, इसको उखाड़ के हम जैसे ही देखेंगे तो चलो इसको हम निकाल के देखते हैं कि ये क्यों सूखा है। तो इसको निकाल के देखा तो देखिए इसकी जड़ किस प्रकार से हो गई। ये ये देख सकते हैं इसकी जड़ है ही नहीं, जड़ पूरी की पूरी कट चुकी है। यानी ये एक एक कपास का इतना बड़ा पौधा है जो पूरा नष्ट हो चुका है, क्योंकि इसकी जड़ है जो नीचे से दीमक द्वारा काट ली गई है। ये देखिए, आप देख सकते हैं वीडियो में आपको दिख रहा है कि ये जो कपास की जड़ है जो एकदम ऊपरी हिस्से से यहाँ से काट ली गई है, जिससे ये पूरा पौधा पूरा सूख चुका है और नष्ट हो गया है। अभी और पौधे दिखा देता हूँ आपको। एक पौधा आप ये भी देख सकते हैं, ये अभी सूख रहा है, यानी ये मुरझा चुका है पूरा पौधा। ये इसकी साइज का था और ये पूरा है जो मुरझा चुका है। इसको भी हम निकाल के देखते हैं कि इसकी जड़ को किस प्रकार से काट लिया गया है। ये देखिए, अभी इसको पूरा नहीं काटा गया है, अभी इसको धीरे-धीरे काट रहे हैं, इसलिए धीरे-धीरे मुरझाया हुआ है। तो इसकी जड़ हम देखते हैं, यहाँ से मिट्टी हटा के देखेंगे जैसे, ये देखिए इसके अंदर ये दीमक बैठी है। ये देखिए आपको दीमक नज़र आ रही होगी। ये क्या करती है, पौधे की जड़ को एकदम बारीकी से काट लेती है। ये देखिए आपको चलती हुई नज़र आ रही होगी। ये ये देखिए, ये चल रही है। ये जो दीमक है ये पौधे को काट लेती है, जिससे पौधा पूरा का पूरा नष्ट हो जाता है। ये देखिए, ये पूरा कपास का पौधा है जो नष्ट हो गया है। अब देखिए, इसकी वजह से क्या होता है कि जगह बीच में खाली हो जाती है और किसानों को भारी नुकसान उठाना पड़ता है। ये देखिए आप, इसके बीच में इतनी जगह गैप हो गई, बहुत सारे पौधों को है जो इन दीमकों ने काट के नष्ट कर दिया है। तो इसके लिए हमें क्या उपाय करना चाहिए कि जिससे हमारी फसल नष्ट ना हो? तो इसके लिए मैं आपको एक कीटनाशक दवाई बता रहा हूँ, जिसका उपयोग करने से इसकी समस्या है सो मिट जाएगी। तो देखिए, ये हमारे पास एक आती है जंबो करके, ये जंबो करके आती है जो इमिडाक्लोप्रिड 17.8% एस एल के फॉर्मेट में आती है, लिक्विड फॉर्मेट में आती है, एक लीटर की आती है, जिसकी कीमत लगभग पंद्रह सौ सोलह सौ रुपये लेते हैं बाज़ार में, और इसकी जो प्रिंट रेट है दो हज़ार पैंसठ रुपये है। तो इसको आप, ये एक लीटर की आती है जो लगभग चार से साढ़े चार बीघा के अंदर आप इसको डाल सकते हैं, और ये आपको पानी के साथ देनी है। यानी जैसे अगर आप फव्वारों से सिंचाई कर रहे हैं तो इसको फव्वारों के साथ डालनी है, और अगर आप क्यारियाँ बनाई हुई है और उसके साथ सिंचाई कर रहे हैं तो आपको उसके हिसाब से आप इसको पौधे की जड़ों में दे सकते हैं, जिससे दीमक ख़त्म हो जाएगी। यानी दीमक को ये कीटनाशक है जो नष्ट कर देगा, जिससे आपकी फसल को भारी नुकसान होने से बच सकता है। तो दोस्तों, उम्मीद करता हूँ आपको ये जानकारी अच्छी लगी होगी। अगर जानकारी अच्छी लगी है तो आप वीडियो को लाइक, शेयर, कमेंट ज़रूर करें और अपने सभी किसान मित्रों के साथ ज़रूर शेयर करें। जय हिंद, जय भारत।